बढ़े सुप्रभाद बच्चों आज के हिंदी क्लास में आप सभी का स्वागत हैं आज हम लोग हिंदी में पढ़ने जा रहे हैं कुछ गाडियों के नाम जो रोड पे चलते हैं उनको क्या कहते हैं हिंदी में वह आज हम पढ़ेंगे ठीकि बच्चों तो आएए देखते है हिंदी में हम गाडियों को कहते हैं गाड़ी इंग्लिश में इसे वैकल्स और हिंदी में कहते हैं गाड़ी या गाड़ी ठीक है तो यह जो ओर लिखा गया साड़कपड साड़कपड means on the road हम लोग रोड पे क्या देखते हैं गाड़िया देखते हैं तो यह गाड़िया जो truck, truck means truck, फिर है cycle, cycle को ही कहते हैं, next है bus, हिंदी में भी bus, English में भी bus, next है rickshaw, so हिंदी में में रिक्षा बोलते हैं और English में भी रिक्षा, next है auto, auto दोनों ही languages में हम इसे auto ही कहते हैं, यहां पर पूरा नाम होता है, auto rickshaw, next है scooter, scooter, next है tonga जो होता है, English में कहा जाता है, यह से हिंदी में हम क्या कहेंगे, tanga, tanga, ठीक है बच्चो, तो यह सारे names है, जो आपको याद रखने हैं, और एक और, मैंने important, छोड़ ही है, वो है car, car को क्या कहते हैं हिंदी में, car ही कहते हैं, ठीक है, जब मैंने आ की मात्र तो अगर यह सब कोई पूछा जाए कि इन सभी गाड़ी को हिंदी में क्या पहलते हैं, तो ज़्यादतर हिंदी और इंग्योस के नहीं ही है, कुछ ज़्यादर डिफ्रेंस नहीं है, तो आप आराम से बता सकते हैं, और याद रख सकते हैं, ओके बिच्चो, ठीक है, अगर पे विडियो, अच्छा लगा हो, तो प्लीज इसे लाइक कीजिएगा, और आए इन सभी को एक बार फिर से रिवाइस कर लेते हैं, ट्रक, साइकल, बस, रिक्षा, आटो, स्कूटर, टांगा, कार, ठीक है बच्चो? अगर ये विडियो आपको अच्छा लगा हो, तो प्लीज इसे लाइक कीजिएगा, और अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा, और अपने दोस्तों के शाब शेयर करना नहीं बूलेगा, ओके पच्चो, इन सभी ची प्लीज उपने!